नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel Mayank study point पर। और मैं हूं आपका होस्ट मयंक साव और आज का हमारा वीडियो इकोनॉमिक्स का है। आज के इस वीडियो में हम लोग price elasticity of demand के बारे में जानेंगे। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप सभी ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को करते सब्सक्राइब और प्रेस करते बेल आइकन को भी, ताकि आपको हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत मिले और आप उसे मिस ना कर सके। तो बढ़ते हैं आज का मेरा टॉपिक की तरफ। तो चलिए आज कुछ नया सीख लेते हैं। तो दोस्तों बात करते हैं आज के इस वीडियो की। तो आज के इस वीडियो में हम लोग price elasticity of demand का पूरा डिटेल्स में टॉपिक को समझेंगे, इन फुल डिटेल्स की इसके अंदर क्या होता है और इसे किस तरीके से कैलकुलेट करते हैं और इसके इसे कैलकुलेट करने के डिफरेंट कौन-कौन से मेथड्स होते हैं, ये हम लोग आज बात करेंगे। तो शुरू करते हैं price elasticity of demand. दोस्तों price elasticity of demand के बारे में हमने प्रीवियस वीडियो जहाँ पे इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड मैंने बताया था वहाँ पे भी बताया है। अगर आप लोगों ने उस वीडियो को नहीं देखा है तो वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन और ऊपर आई बटन में आप लोग उस वीडियो को भी जरूर देखिएगा, वो वीडियो काफी हेल्पफुल है। तो अब हम लोग यहाँ पे बात करते हैं price elasticity of demand के बारे में। तो ये क्या होता है एक बार मैं फिर से समझाता हूँ। ये it is defined as the degree of responsiveness and sensitivity of a particular product along with the changes in its price. तो ये क्या डिफाइन करता है? ये डिफाइन करता है degree of responsiveness and sensitivity of a particular product. किसी एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट का डिग्री ऑफ रिस्पॉन्सिवनेस और सेंसिटिविटी को ये बताता है जहां पे उस प्रोडक्ट का प्राइस चेंज हो रहा है। और अगर किसी प्रोडक्ट का प्राइस चेंज होता है तो वहां पे उसका क्वांटिटी डिमांड में भी चेंज होता है। ये हम लोग स्टार्टिंग से जानते हैं, लॉ ऑफ डिमांड में हम लोग पढ़े हैं। तो यहाँ भी price elasticity of demand में भी यही बताया जा रहा है कि अगर किसी एक प्रोडक्ट का प्राइस में कुछ चेंजेस हो रहा है तो उसके साथ उसके जो रिलेटिव जो चीज होते हैं, जो उससे रिलेट कर रहे होते हैं, उनमें किस तरीके का सेंसिटिविटी और चेंजेस होता है वो बात करते हैं। It shows the relationship between price and quantity that provides a calculator of the price effect in the price quantity of demand. ये एक रिलेशनशिप बताता है कि इनके बीच का, प्राइस के बीच का और क्वांटिटी ऑफ डिमांड के बीच में, कि उस प्रोडक्ट का क्वांटिटी डिमांड कितना है और वो किस तरीके से कैलकुलेट होता है, वो एक कैलकुलेटर के थ्रू उसका प्राइस को बताया जाता है, जो प्राइस इफेक्ट किया जाता है। प्राइस को प्राइस क्वांटिटी डिमांड में क्या चेंजेस आ रहा है, उनके अंदर क्या इफेक्ट आ रहा है। फिर the below equation calculates the price changes depending on the number of demands and the revenue received by firms before and after changes. और हम लोग को जो ये नीचे एक फॉर्मूला दिया गया है, इस फॉर्मूला को कैलकुलेट करने के बाद हम हमें पता चलता है कि उस प्रोडक्ट में कितना ज़्यादा चेंजेस हुआ है और कितना ज़्यादा चेंजेस नहीं हुआ है। अगर किसी प्रोडक्ट का प्राइस 10% बढ़ जाता है अगर किसी प्रोडक्ट का प्राइस 10% बढ़ जाता है तो उसका डिमांड कितना गिरता है वो पता चलता है इसके अंदर। अगर वो हायर इलास्टिक प्रोडक्ट है तो उसमें अगर 10% का इंक्रीजमेंट हो रहा है प्राइस में तो उसका डिक्रीज जो क्वांटिटी डिमांड होगा वो 20 हो सकता है, 30 हो सकता है, ठीक है। और अगर वो स्मॉल इलास्टिक होगा या यानी कि जिसे हम लोग कहते हैं, कह सकते हैं कि लोअर इलास्टिक होगा, तो उसमें अगर 10% का कुछ चेंजेस हो रहा है प्राइस में तो उसका क्वांटिटी डिमांड में क्या चेंजेस हो जाएगा, हो सकता है वो पाँच, पाँच का क्वांटिटी उसका डिमांड गिर जाए, 5 क्वांटिटी डिमांड गिरे, या फिर 2 गिरे, या फिर 4 गिरे, या फिर 3 गिरे, इस तरीके से, या फिर 10% में अगर 10% बढ़ा है तो 10% का गिरावट आ जाए। तो यहाँ पे हम लोग इसी चीज़ को कैलकुलेट करते हैं price elasticity of demand में। अब ये उसका फॉर्मूला है। अब ये फॉर्मूला हम लोग किस तरीके से कैलकुलेट करते हैं ये अब हम लोग समझते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे उसे चे-, उसे कैलकुलेट करने का एक तरीका होता है जहाँ पे हम लोग उसे तीन पार्ट्स में बांटते हैं। तीन पार्ट्स में हम लोग price elasticity of demand को कैलकुलेट करते हैं। पहला आता है परसेंटेज और प्रोपोर्शनेट मेथड में, दूसरा ज्योमेट्रिक पॉइंट और आर्क मेथड में, और तीसरा आता है टोटल आउटले और एक्सपेंडिचर मेथड में। इन तीन मेथड में हम लोग price elasticity of demand को कैलकुलेट करते हैं। तो अब शुरू करते हैं यहाँ पे हम लोग प्राइस इलास्टिसिटी डिमांड का पहला यानी कि परसेंटेज या फिर प्रोपोर्शनेट मेथड से। तो उसमें क्या करना पड़ता है हम लोग को, प्राइस इलास्टिसिटी प्राइस निकालने के लिए हम लोग को परसेंटेज चेंज इन क्वांटिटी और परसेंटेज चेंज इन प्राइस निकालना पड़ता है, जहां पे आपका बताया जाता है कि आपका कितना परसेंट का क्वांटिटी में चेंज हुआ है और उस चेंज होने का क्या परसेंट प्राइस है, कितना परसेंट का प्राइस है। अगर मान लीजिए आपका उसमें आपका कोई प्रोडक्ट था 100 का और उसमें चेंजेस हुआ 50 का, यानी कि वो टोटल क्या क्वांटिटी में हो गया उसका माइनस हो गया, यानी कि 50 हो गया, ठीक है। ये आपका परसेंटेज चेंज हो गया 50, और आपका जो परसेंटेज चेंज इन प्राइस था वो 100 से आपका मान लीजिए 50 हो गया, मतलब कि 150 हो गया, 50 हो गया यहाँ पे, तो वो 150 रुपये का चेंजेस हो गया, 50 रुपये उसमें ऐड हो गए। तो उससे हम लोग जब कैलकुलेट करेंगे तो हम लोग को पता चलेगा कि इलास्टिसिटी प्राइस कितना है। तो इसे किस तरीके से कैलकुलेट करते हैं हम लोग आगे देख रहे हैं। तो इसे कैलकुलेट करने का, इस परसेंटेज को, पहला परसेंटेज को कैलकुलेट करने का, दूसरा परसेंटेज को कैलकुलेट करने का आपका फॉर्मूला यहाँ पे है कि percentage change in quantity 2 minus percentage change in quantity 1। ये सबसे इजी फॉर्मूला है, आपको बुक में अलग तरीके से भी बताया जाएगा, जहां पे आपको फ्रैक्शन करके, मल्टीप्लिकेशन करके और अलग तरीके से आपको बताया जाएगा, उससे थोड़ा सा बड़ा बनाकर दिखाया जाएगा, लेकिन मैं आपको सबसे इजी तरीका बता रहा हूँ ताकि आप वहां से तुरंत निकाल पाओगे आंसर।
तो आपको अगर जब percentage change in quantity demand निकालने बोला जाएगा तो आपको क्या करना होगा, जो आपका सेकेंड क्वांटिटी होगा, यानी कि आपको मान लीजिए एक दस रुपए का दस क्वांटिटी दिया हुआ है और एक बीस क्वांटिटी दिया हुआ है। अब आपको क्या करना होगा, बीस से दस को लेस करना होगा, ये आपका बीस जो हो जाएगा वो क्वांटिटी टू हो जाएगा और दस जो है वो क्वांटिटी वन हो जाएगा। उसको आप इसे लेस करोगे तो आपको पता चल जाएगा कि आपका परसेंटेज चेंज कितना है उस क्वांटिटी के अंदर। और फिर same thing percentage change in price में भी कि आपका प्राइस इसके अंदर दिया हुआ है छः रुपये और इसका प्राइस दिया हुआ है आपको पाँच रुपये। तो अब आपको ये छः रुपये से पाँच रुपये को लेस करना होगा और आपको पता चल जाएगा कि इसमें कितने रुपए का चेंजेस हुआ है, जिसके कारण आपका क्वांटिटी में भी, क्वांटिटी डिमांड में भी चेंज हुआ है परसेंटेज का। ठीक है, तो ये तो आपको होप समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं, ये तो हो गया परसेंटेज और प्रोपोर्शनेट मेथड। अब बात करते हैं price elasticity of demand के बारे में। दोस्तों अभी हम लोग बस थ्योरी में समझ रहे हैं, लेकिन आगे आने वाले वीडियो में हम लोग इसका प्रैक्टिकल सॉल्व भी करेंगे, प्रैक्टिकली इसे सॉल्व करने की भी कोशिश करेंगे बोर्ड के अंदर या फिर मैं आपको एम एक्स एक्सेल के अंदर जहाँ पे मैं सुटेबल रहूँगा कि आपको मैं बता सकूँ अच्छे से, वहाँ पे मैं आपको ये वीडियो बनाकर अच्छे से दिखाऊंगा, जहाँ पे हम लोग प्रैक्टिकली इसे सॉल्व करेंगे न्यूमेरिकल टर्म में। तो अब बात करते हैं यहाँ पे price elasticity of demand का जियोमेट्रिक मेथड यानी कि अर्क मेथड यानी कि पॉइंट, पॉइंट मेथड। तो प्रोफेसर मार्शल ने ये सजेस्ट किया था पॉइंट मेथड या फिर ज्योमेट्रिक डिमांड कर्व को, ज्योमेट्रिक मेथड जिसे हम लोग कहते हैं, वो ये कहा गया था कि हम लोग elasticity of demand किस तरीके से कैलकुलेट करेंगे। तो हम लोग का कैलकुलेट करने का किस तरीके से करेंगे, lower segment of demand curve divided by upper segment of demand curve. यहाँ से हम लोग इसे कैलकुलेट करेंगे ज्योमेट्रिक मेथड में। आपको एक ग्राफ दे दिया जाएगा और ग्राफ का एक कोई एक ऐसा पॉइंट होगा, मिडिल पॉइंट, जहां पे आपको लोअर लेवल और अपर लेवल बताया जाएगा कि आपका यहाँ से यहाँ तक अपर लेवल हो गया और यहाँ से यहाँ तक आपका लोअर सेगमेंट हो गया, सेगमेंट हो गया, जिसे हम लोग एरिक, एर्क मेथड और पॉइंट मेथड भी कहेंगे। आपको अगर क्वेश्चन में वन नंबर पे पूछा जाए कि what do you mean by arc method और पॉइंट मेथड, तो आपको इसका डेफिनेशन बताना, या फिर आपसे पूछा जाए कि अर्क मेथड का सजेशन किसने दिया था, तो आपको इनका नाम लिखना होगा प्रोफेसर मार्शल का, जिन्होंने ये elasticity of demand को बताया था कि इस तरीके से हम लोग कर सकते हैं कैलकुलेट। तो अब उसे किस तरीके से कैलकुलेट करते हैं, आपको आपके सामने एक फॉर्मूला मैंने लिख रखा है ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए कॉन्सेप्ट क्या हो रहा है इसका, ये समझ में आने के लिए। तो यहाँ पे आपको बताया गया है कि where total quantity represents changes in quantity demand, total price change in price level while P and Q are initial price and quantity levels. तो ये ग्राफ आपको देखने को मिल रहा है और ये फॉर्मूला आपको देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे हम लोग को बताया गया कि total quantity is equal to B D और क्यू एम। तो यहाँ पे टोटल क्वांटिटी ये है, ये पूरा क्वांटिटी है और ये पूरा प्राइस है, ठीक है। ये साइड का प्राइस है, ये साइड का क्वांटिटी है। अब यहाँ पे बीडी जो है, ये जो पोर्शन आपको दिख रहा है बीडी, ये आपका टोटल क्वांटिटी है। यहाँ से यहाँ तक ये जो इंक्रीज हुआ है, जो परसेंटेज में चेंज हुआ है, परसेंटेज क्वांटिटी डिमांड ये है, ठीक है। और क्यू एम ये दोनों है, ये क्यू एम, ये जो आपको यहाँ पे पॉइंट दिख रहा है, ये दो टू पॉइंट, ये है क्यू और एम। यहाँ पे आपको परसेंटेज क्वांटिटी चेंज देखने को मिल रहा है। फिर यहाँ पे जो परसेंटेज प्राइस है वो क्या है, पी और क्यू। परसेंटेज प्राइस यहाँ पे पी और क्यू है। वीडियो को ध्यान से देखिएगा तो ही आपको समझ में आएगा। अगर आप वीडियो छोड़ के कुछ और देख रहे हो, दूसरे जगह में हो, तो वो आपको वीडियो समझ में नहीं आने वाला है। तो वीडियो पे प्लीज फोकस बना के रखिएगा। तो ये तो हो गया आपका क्वांटिटी, क्वांटिटी परसेंटेज चेंज, एक बीडी और एक क्यूएम, और दूसरा हो गया आपका प्राइस चेंज, प्राइस में परसेंटेज प्राइस चेंज जो है आपका क्यू और पी, ठीक है। पी और क्यू भी कह सकते हैं या फिर क्यू और पी भी कह सकते हैं, जैसे आप इजी समझ रहे हो। और फिर आपका जो नॉर्मल प्राइस है, इनिशियल प्राइस जो है पीबी, तो इनिशियल प्राइस आपका कौन सा है, ये वाला जो पीबी है। एक बार मैं आपको यहाँ पे अच्छे से दिखा दूं, जैसे यहाँ पे इरेज करके एक बार इसे हाईलाइट यहाँ पे दे देता हूँ आपको। अच्छा, तो ये जो आपका पी है और ये जो आपका बी है, ये आपका है प्राइस, ठीक है, ये आपका प्राइस है। और क्वांटिटी क्या है, ओ और बी। क्वांटिटी जो है ये है ओ और बी, ये आपका क्वांटिटी है। तो ये आपका क्वांटिटी हो गया, ये आपका प्राइस हो गया, ठीक है। यहाँ पे अब बोला गया है substituting this values in the elasticity formula. तो यहाँ पे ये फॉर्मूला जो है, ये फॉर्मूला पे हम लोग को लोअर और सेगमेंट और अपर सेगमेंट देखने को मिलेगा। इस फॉर्मूला के बेस पे हम लोग को लोअर सेगमेंट और अपर सेगमेंट फाइंड कर पाएंगे, और जिसके कारण लोअर और अपर सेगमेंट फाइंड करने के बाद हम लोग को price elasticity of demand मिलेगा। दोस्तों ज्योमेट्रिक मेथड आपके सिलेबस में नहीं है, अगर आप क्लास 11 12 में हो तो आपके सिलेबस में नहीं है, और ग्रेजुएशन में बहुत किसी ही कॉलेज में आपको पढ़ाया जाता है ज्योमेट्रिक मेथड, वरना आपको मास्टर्स में पढ़ाया जाता है ज्योमेट्रिक मेथड। और जब हम लोग ज्योमेट्रिक मेथड बताएंगे तो उसका एक अलग सेपरेट वीडियो मैं बनाऊंगा, जहां पे आपको पूरा अच्छे से ज्योमेट्रिक मेथड डिटेल्स में आपको बताया रहूंगा। तो यहाँ पे हम लोग शुरू करते हैं substituting these values in the elastic formula. इस फार्मूला को हम लोग कैलकुलेट करते हैं। तो इलास्टिक प्राइस यहाँ पे बताया गया कि Q M by P Q multiply by P B by O B, जहां पे ये बताया गया कि क्यू एम जो है उसका डिवाइड हम लोग करेंगे पी क्यू से, क्यू एम का डिवाइड पी क्यू से करेंगे और पी बी का डिवाइड, पी बी का डिवाइड हम लोग ओ बी से करेंगे, ठीक है। पी बी का डिवाइड हम लोग ओ बी से करेंगे। वो कैसे हो रहा है तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कि ये जो क्वांटिटी डिमांड है क्यू और एम, ये एक क्वांटिटी परसेंटेज डिमांड हो जा रहा है क्यू आर एम का। और फिर हम लोग को यहाँ पे बताया जा रहा है कि P और Q का प्राइस, तो P और Q के बीच में कितना का प्राइस चेंजेस हो रहा है वो हम लोग यहाँ पे मल्टीप्लाई कर रहे हैं, इन दोनों को क्रॉस मल्टीप्लाई किए हैं। और जहाँ पे हम लोग को रिजल्ट ये भी हम लोग को देखने को मिल रहा है कि Q M by P Q, Q M, Q और एम बाई पी क्यू, मैं इसे इरेज कर देता हूँ, मुझे इरेज करना पड़ रहा है बार बार। अच्छा, तो यहाँ पे क्यू एम और क्यू एम है यहाँ पे और बाई पी क्यू है, Q M by P Q is equal to B S by P B, तो यहाँ पे बी एस बाई पी बी। तो यहाँ पे आपको ये जो फॉर्मेट आपको देखने को मिल रहा है ये, ये हो जाएगा आपका लोअर सेगमेंट, लोअर सेगमेंट, ठीक है, ये आपका लोअर सेगमेंट निकल गया। जहां पे आप लोग अगर इसका एंगल निकालोगे, अगर आप इसका एंगल निकालोगे तो आपका यहाँ पे एंगल निकलेगा P Q M equal to P B S. वो कैसे हो जा रहा है, तो आप हम लोग इसमें एक दूसरे को कॉमन लेके कैलकुलेट कर दे रहे हैं। तो यहाँ पे कॉमन क्या आ जा रहा है, क्यू, तो पी क्यू एम आ गया इसका, इसका हम लोग का common angle P Q M आ गया और इसका कितना आ गया P B S. Being right angles and P Q M and P B S are similar as S. तो हम लोग का ये जो पी क्यू एम और पी बी एस है वो किसका सिमिलर है, एस का, एस का सिमिलर है, ठीक है। ये पी, पी क्यू एम, ये पी क्यू एम और पी बी एस, ये पी बी एस जो है हम लोग का सिमिलर है। तो आप लोग यहाँ पे इसको भी देख सकते हो, यहाँ पे आप लोग अगर ये चीज पॉइंट को देखते हो तो ये भी एक सिमिलर है और ये भी अगर इसको बड़ा कर देते हैं तो ये भी एक सिमिलर है। तो इसलिए यहाँ पे बताया कि ये दोनों एंगल जो है सिमिलर आ रहा है। फिर अब बोला गया कि is to B S by P B, यानी कि B S by P B, P B, तो यहाँ पे ये जो आ रहा है multiply P B by O B, P B by O B, P B by O B, यानी कि अब इसके बारे में यहाँ पे बात किया जा रहा है, ठीक है। अब इसके बारे में यहाँ पे बात किया जा रहा है P, P B by O B, फिर is equal to B S by O B, फिर आ जा रहा है क्या यहाँ पे B S by O B, B S by O B. तो यहाँ से ये चीज जो हो रहा है ये यहाँ पे कैलकुलेट हो जा रहा है। Since P B S and R O S, since P P B S and R R O S are similar, ये भी सिमिलर हो रहा है जो हम लोग का पी, पी बी है, एक सेकेंड, जो हम लोग का पी बी एस है वो भी सिमिलर हो रहा है, अगर हम लोग इसको इधर देखें तो ये भी सिमिलर हो रहा है, और आर ओ एस ये भी सिमिलर हो रहा है, सेम जैसा हम लोग को एंगल बन रहा है वहां पे। तो E P at point P, E P at point P मतलब कि पॉइंट पी जो हो रहा है वहां पे B S, B S by O B, B S by O B equal to Q A equal to Q A sorry O A equal to O A by O R, यानी कि एक ओ बी फिर ओ एस फिर ओ ए फिर O R equal to P S by P R equal to P S by P R, यानी कि इनका एंगल को भी सेम किया जा रहा है। जो तो ये जो पॉइंट निकल रहा है आपका पी का जो पॉइंट है और पी के ऊपर का जो पॉइंट आ रहा है वो हो जा रहा है अपर सेगमेंट, अपर सेगमेंट, और ये जो नीचे का पॉइंट निकल रहा है ये आपका आ जा रहा है लोअर सेगमेंट, जहां पे आपको यहाँ पे ये आंसर देखने को मिल रहा है अपर सेगमेंट और लोअर सेगमेंट। ठीक है, अब ये जो निकला वो लोअर सेगमेंट और अपर सेगमेंट, इसका निकालने के बाद ही हम लोग quantity divided by price change, quantity change divided by price change equal to या फिर multiply by price by quantity calculate कर लेंगे, वहां पे हम लोग को price elasticity of demand मिल जाएगा। ये तो हो गया ज्योमेट्रिक मेथड। अब हम लोग बात करते हैं यहाँ पे द टोटल आउटले मेथड, जिसको हम लोग एक्सपेंडिचर मेथड से भी जानते हैं। एक्सपेंडिचर मेथड को भी मास्लो ने बताया था कि वो किस तरीके से कैलकुलेट होता है। तो द टोटल रेवेन्यू और टोटल एक्सपेंडिचर, किसी भी प्रोडक्ट में टोटल रेवेन्यू जितना हो रहा है और टोटल एक्सपेंडिचर जितना हो रहा है, उस मेथड को हम लोग इलास्टिसिटी में किस तरीके से मेजर करते हैं वो हम लोग मेजर करते हैं total outlay equal to price into quantity demand. अगर हम लोग इसके बीच का पढ़ें, by comparing the total expenditure और of a purchaser both before and after the change in price, it can be known whether his demand for a good is elastic, unity और less elastic. Total outlay is price multiplied by the quantity of a good purchased. तो हम लोग को यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि अगर हम किसी प्रोडक्ट का टोटल एक्सपेंडिचर और परचेजर में कंपेयरिंग करें, कंपेयर करें, तो हम लोग को उसके बाद और उसके आगे क्या देखने को मिलेगा, चेंज इन प्राइस, जिसको हम लोग डिमांड के अंदर गुड इज इलास्टिक और यूनिटी और लेस इलास्टिक से भी जानते हैं। और total outlay is price multiplied by, और इस टोटल आउटले को हम लोग किस तरीके से कैलकुलेट करते हैं, उसका मल्टीप्लिकेशन कैसे होता है कि हम लोग कितना पर, गुड परचेज खरीदे हैं, गुड को परचेज के कितना क्वांटिटी का गुड हम लोग परचेज किए हैं, तो वो ऐसे पता चलता है, total outlay is equal to price into quantity demand. मान लीजिए आपको यहाँ पे दिया हुआ है पाँच रुपए का प्राइस है और आपने वहाँ पे टोटल आउटले आपका एक्सपेंडिचर है फाइव हंड्रेड, मान लीजिए यहाँ पे फाइव हंड्रेड, और आपको बोला गया है कि क्वांटिटी डिमांड निकालने। तो आप क्वांटिटी डिमांड कैसे निकालोगे? तो आप यहाँ पे बताया जा रहा है कि टोटल आउटले को हम लोग मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो हम लोग ये टोटल आउटले को मल्टीप्लाई कर दिए, ठीक है। लेकिन हम लोग को यहाँ पे इस चीज को निकालना है, यानी कि क्वांटिटी डिमांड को निकालना है। तो जो चीज मल्टीप्लाई हो रहा है उसको हम लोग डिवाइड कर देंगे। डिवाइड करने पे हम लोग का क्या क्वांटिटी डिमांड निकल जाएगा, हंड्रेड। ये आपका क्वांटिटी डिमांड हो गया, ठीक है। तो ये आपका प्राइस हो गया, ये आपका क्वांटिटी डिमांड हो गया, और ये आपका टोटल आउटले है। अगर टोटल आउटले निकालना है तो आपको इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देना है, तो आपका यहाँ पे आ जाएगा आपका टोटल आउटले। आपको क्वांटिटी डिमांड को और प्राइस को मल्टीप्लाई करना, आपका टोटल आउटले आ जाएगा। और अगर आपको क्वांटिटी डिमांड निकालना है तो आपको इससे टोटल आउटले को प्राइस से लेस कर देना होगा। तो ये तो था थ्योरी पार्ट। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी को मेरा वीडियो पसंद आया होगा। तो जाते जाते वीडियो को लाइक करें और अगर आप चैनल पर न्यू है तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन को भी, ताकि आपको हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत मिले और आप उसे मिस ना कर सके। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो पे, तब तक के लिए जुड़े रहे mayank's Study Point के साथ। वीडियो को पूरा देखने के आपका बहुत बहुत धन्यवाद।